Hello friends, welcome to your own channel Daily Stock. So आज हम यहाँ पर इस वीडियो के अंदर बात करने वाले precision wires India limited company के बारे में और कंपनी के बारे में fundamentals as well as company किस तरह का यहाँ पर काम कर रही है और आपको कौन से सही प्राइस पे आपको इस कंपनी में बाइंग अपॉर्चुनिटी ढूंढनी चाहिए या फिर इस कंपनी में आपको निवेश नहीं करना, इग्नोर करना है, तो उन सब चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं इसी वीडियो में। सो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और उसके साथ साथ में अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को इस dailystock को आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। So let's begin. तो सबसे पहले जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये कंपनी काम क्या है, that is Precision Wire India Limited company एक ऐसी कंपनी है जिसका जो मेन जो कारोबार है वो जो कॉपर रिलेटेड जो भी वायरिंग्स के जो बिजनेस सेगमेंटेशन होते हैं उसके अंदर बहुत ही अच्छा सा वाइड स्प्रेड कंपनी का बिजनेस है और उसके तो इस कंपनी का एक, एक अच्छा सा बिजनेस यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है। अगर मैं ईयर ऑन ईयर बेसिस के हिसाब से बात करूँ तो according to the website content यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है कि फोर्टी थाउजेंड मिलियन टन से भी ज़्यादा कंपनी की कैपेसिटी है production on an yearly basis. और उसके साथ साथ में जो कंपनी का बिजनेस मॉडल है वो इतना ज़्यादा अच्छा है कि कंपनी का ग्लोबल प्रेजेंस के हिसाब से यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो कंपनी का बिजनेस यहाँ पर अठारह प्लस कंट्री में यहाँ पर चलते हुए आपको देखने को मिल रहा है और पूरे वर्ल्ड में चार से भी ज़्यादा कंपनी की मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स जो है यहाँ पर हमें देखने को मिली है। तो उसके कारण बहुत ही अच्छा सा पॉजिटिव सेंटीमेंट यहाँ पर हमें इस कंपनी के लिए यहाँ पर हमें बनते हुए देखने को मिल रहा है। ऑल तो मार्केट कैप की अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो इस कंपनी का जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो है five sixty seven point eighty nine crore rupees, जो कि इस कंपनी को एक स्मॉल कैप कंपनी यहाँ पर जरूर बना देता है। डिविडेंड यील्ड भी काफ़ी अच्छा नहीं बोलूँगा बट फिर भी एक अच्छा सा अच्छा लेवल का डिविडेंड यील्ड भी है, that is current market price पे two point zero four percent का हमें यहाँ पर डिविडेंड यील्ड देखने को मिल रहा है। फेस वैल्यू इस शेयर की फाइव रुपीज़, बीटा है इसका जीरो पॉइंट एटी फोर, जो कि आपको पता था कि अगर इंडाइसिस के अंदर अगर आपको वन परसेंट का मोमेंटम देखने को मिलता है तो इस शेयर के अंदर भी आपको ऑन एन एवरेज बेसिस पर zero point eight four percent का मोमेंटम देखने को मिल सकता है। अगर मैं इंडस्ट्री के प्राइस टू अर्निंग की बात करूँ तो वो है सेवेंटी फोर पॉइंट फिफ्टीन। अगर मैं उसके मुकाबले अगर मैं इस शेयर को यहाँ पर कंपेयर करते हैं तो टेन पॉइंट नाइन्टी फोर के अच्छे अच्छे खासे प्राइस टू अर्निंग पे शेयर आपको अवेलेबल मिल रहा है। प्राइस टू बुक है शेयर का वन पॉइंट एट और बुक वैल्यू शेयर की one thirty six point sixty six rupees. अगर मैं इस कंपनी के फाइनेंशियल ट्रेंड के ऊपर अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो कंपनी ने यहाँ पर किस तरह का परफॉर्मेंस किया है, तो सबसे पहले हम देखेंगे कंपनी की total income as well as total जो कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी है उसमें अच्छा सा यहाँ पर हमें rise comparatively that is twenty twenty से हमें जरूर देखने को मिला in the March twenty twenty one year. But फिर भी कंपनी का जो बिजनेस सेगमेंटेशन, कंपनी जो बिजनेस मॉडल है उसके अंदर यहाँ पर कंपनी की जो प्रॉफिटेबिलिटी है, प्रॉफिट मार्जिन है, उसको मेंटेन करना थोड़ा बहुत मुश्किल जरूर हो जाता है। बट फिर भी यहाँ पर कंपनी ने बहुत ही अच्छा से यहाँ पर हमें प्रॉफिटेबिलिटी यहाँ पर हमें देखने को मिली है in the year March twenty twenty one. But फिर भी कंपनी ने यहाँ पर पिछले तीन क्वार्टर में किस तरह का परफॉर्मेंस दिया है तो उन सब चीज़ों के बारे में भी बात हम ज़रूर करेंगे। शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर हम यहाँ पर देखते हैं तो कंपनी के जो टोटल अगर प्रमोटर का इन्वेस्टमेंट देखते हैं अगर हम इस कंपनी में तो fifty nine point sixty seven percent का जो इन्वेस्टमेंट है वो कंपनी के यहाँ पर प्रमोटर द्वारा किया गया हुआ है, जो कि मेरे हिसाब से काफ़ी पॉजिटिव बात है। और उसके साथ में पब्लिक इन्वेस्टमेंट, मतलब आप जैसे और मेरे जैसे retail category investments as well as थोड़े बहुत जो कॉर्पोरेट्स हो गए, उन लोगों का इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट है forty point thirty three percentage. तो वो आपको बता देते हैं कि कंपनी के अंदर अगर समझ लो एफ I I या डी I I या फिर म्यूचुअल फंड का अगर एक अच्छा सा इन्वेस्टमेंट होता तो और पॉजिटिव सेंटीमेंट यहाँ पर हमें कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न बनते हुए देखने को मिल सकता था। रेवेन्यू स्टेटमेंट अगर हम यहाँ पर कंपेयर करें कि पिछले तीन क्वार्टर में यहाँ पर हमें कंपनी ने किस तरह के नतीजे दिए हुए हैं, तो कंपनी का दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी में five hundred and twenty two crore rupees का यहाँ पर कंपनी ने टोटल रेवेन्यू जनरेट किया है। उसके ऊपर यहाँ पर कंपनी ने नेट प्रॉफिट जनरेट किया है थर्टीन करोड़ रुपीज़ का, जो कि हम यहाँ पर देख सकते हैं कि मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी वन में कंपनी का टोटल रेवेन्यू यहाँ पर बढ़कर हो चुका था six hundred and forty four crore sorry six hundred and fifty four crore rupees. उसके ऊपर भी यहाँ पर कंपनी ने सिक्सटीन करोड़ रुपीज़ का प्रॉफिट जनरेट किया है, जो कि इस क्वार्टर में थोड़ा बहुत ज़रूर कम हो चुका है। That is June twenty twenty one. बहुत सारी कंपनी के लिए यहाँ पर जो क्वार्टरली वन रिजल्ट आए हैं वो थोड़ा बहुत पुअर ज़रूर हमें देखने को मिले हैं, बट फिर भी compare to the other companies company का रिजल्ट हमें यहाँ पर अच्छे अच्छे और अट्रैक्टिव देखने को मिले हैं। That is total income इस कंपनी का है five hundred thirty one crore rupees, उसके ऊपर कंपनी ने नेट प्रॉफिट कमाया है इलेवन करोड़ रुपीज़ का। अगर मैं कंपनी के रिटर्न रेशियोज कंपेयर करूँ ईयर ऑन ईयर बेसिस के हिसाब से, तो उस कंपनी का सबसे पहले जो रेशियो यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है वो है कंपनी का रिटर्न ऑन नेटवर्थ या फिर रिटर्न ऑन इक्विटी परसेंटेज। तो वो आपको बता दें कि कंपनी के मार्केट में जितना भी इक्विटी है उसके ऊपर यहाँ पर कंपनी कितना परसेंट ऑफ प्रॉफिट जनरेट कर पाता है ऑन ए ईयरली बेसिस। तो वो आप देख सकते हैं कि इस कंपनी का दो हज़ार उन्नीस मार्च में था fifteen point seventy five percentage, March twenty twenty में वो गिरकर हो चुका है eleven point twenty five percentage, as well as March twenty twenty one में वो और बढ़कर हो चुका है twelve point forty three percentage. R O C की अगर मैं यहाँ पर बात करूँ that is return on capital employed, तो वो आपको बता दें कि कंपनी के मार्केट में जितना भी कैपिटल है that is both mixture of that is debt as well as equity, उसके ऊपर यहाँ पर कंपनी कितना परसेंट ऑफ प्रॉफिट जनरेट कर पाता है, तो वो था इस कंपनी का टू थाउजेंड नाइनटीन मार्च में that is twenty eight point thirty five percentage, March twenty twenty में twenty point eighteen percentage, as well as March twenty twenty one में twenty point twenty five percent company का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड हमें यहाँ पर देखने को मिला है। आर ओ ए की अगर मैं यहाँ पर बात करूँ that is return on asset percentage, तो वो आपको देखिए कंपनी के मार्केट में जितना भी एसेट है उसके ऊपर यहाँ पर कंपनी कितना परसेंट ऑफ प्रॉफिट जनरेट कर पाता है, तो वो था इस कंपनी का टू थाउजेंड नाइनटीन में seven point zero nine percentage, March twenty twenty में five point eighty five percentage, as well as March twenty twenty one में फाइव परसेंट का कंपनी का रिटर्न ऑन एसेट परसेंटेज हमें यहाँ पर देखने को मिला है। अगर हम यहाँ पर लेवरेज रेशियोज कंपेयर करते हैं तो कंपनी के लेवरेज रेशियोज भी हमें मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी वन में काफ़ी अट्रैक्टिव लगे। That is March two thousand nineteen में कंपनी का डेट टू इक्विटी था जीरो पॉइंट जीरो नाइन, जो कि मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी में बढ़कर हो चुका था जीरो पॉइंट नाइनटीन, और मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी वन में कंपनी का डेट रिड्यूस होकर हो चुका है zero point zero seven percent zero point zero seven के रेशियो फॉर्म में, जो कि मेरे आपसे काफ़ी अच्छी और पॉजिटिव बात है कि कंपनी अगले एक या दो साल में पॉसिबिलिटी है कि डेट फ्री कंपनी भी हमें यहाँ पर देखने को मिल सके। इंटरेस्ट कवरेज रेशियो परसेंटेज देखते हैं हम इस कंपनी का, जो क्या बोलते हैं कि कंपनी की क्या कैपेसिटी है मार्केट में इंटरेस्ट पे करने की, तो वो जितनी अच्छी और जितनी ज़्यादा हो compare to the previous year, वो काफ़ी अच्छी बात हमें यहाँ पर देखने को मिलती है। जो कि इस कंपनी का था मार्च टू थाउजेंड नाइनटीन में four point seventy seven percentage, March twenty twenty में three point nineteen percentage, as well March twenty twenty one में four point forty one percent company का इंटरेस्ट कवरेज रेशियो परसेंटेज हमें यहाँ पर देखने को मिला है। अगर मैं यहाँ पर आज की बात करूँ तो फाइव ईयर हाई प्राइस आप देख सकते हो इस शेयर का, that is three hundred and forty five rupees और अभी currently two forty five point fifty five पे, that is four point eighteen percent की गिरावट के साथ two forty five point fifty five पे इसने क्लोजिंग ज़रूर दी है। सो इस तरह के मार्केट सेगमेंटेशन के हिसाब से अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो बहुत ही अच्छी खासी अपने तेज़ी ज़रूर हम हमें शेयर के अंदर देखने को मिली थी। अगर मैं प्रीवियस सेशन की बात करूँ तो बहुत ही अच्छी खासी तेज़ी हमें शेयर के अंदर भी यहाँ पर देखने को मिली थी। ओपनिंग भी अच्छी खासी हुई थी बट फिर भी सस्टेन नहीं कर पाया मार्केट की कैपेसिटी के हिसाब से, तो यहाँ पर हमें थोड़ा बहुत डाउनवर्ड प्रेशर जो है वो ज़रूर हमें देखने को मिला है। सो हम यहाँ पर एक्सपेक्ट करते हैं कि फ्रेश एंट्री अगर समझ लो that is Monday को ओपनिंग अगर अच्छी खासी होती है that is about two forty five या that is about two fifty या टू फिफ्टी टू के प्राइस लेवल के ऊपर अगर अच्छी खासी ओपनिंग होती है और सस्टेन करता है तो और अच्छा सा हमें प्राइस लेवल जो है अपसाइड के अंदर यहाँ पर देखने को मिल सकता है। नहीं तो फिर आप यहाँ पर वेट कर लीजिए, that is two hundred and twenty या फिर टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव के प्राइस बैंड का वेट करिए, तब आपको इस कंपनी में फ्रेश निवेश करना चाहिए। सो होप करता हूँ कि आपको precision wire India limited company के बारे में अभी हमने जिस तरह से एनालिसिस किया वो आपको अच्छे से पता चल गया होगा और उसके ऊपर आपको क्या डिसीजन लेना है as an investment point of view वो भी आपको पता चल गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अगर आपको इस कंपनी रिलेटेड या फिर इस कंपनी के डेटा रिलेटेड आपको कोई डाउट या फिर कोई क्वेश्चन है तो वो भी आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। Thank you.